कानून का राज खतम हो गया और गुन्डा गर्जिया और घुलर भाजो का राज कया जा रहा है नरेन मोदी को ही इननों ब्लेम करते हैं तो क्या नरेन मोदी ग्रास हुट पर कितना काम करता हैंगे और सबसे खतरनाक बाते हैं कि अगर वो गैर हिंदू हैं मुस्लिम हैं तो उनको जा करके जेलों में डाल दिया जाएगा उनको कोई सुनवाई नहीं होगा जबकि बाकी धर्मों के लिए हैं उनके लिए अलग से कंसंट्रेशन कैम्प बनाया जाएगा उसमें डाला जाएगा नरेन मोदी को ही इननों ब्लेम करते हैं तो क्या नरेन मोदी ग्रास हूट पे कितना काम कर पाएंगे वो भाई अपर लेबल के मिनिस्टर है ग्रास हूट पे जब तक हम लोग नहीं सुतरेंगे हम लोग के मिनिस्टर नहीं सुतरेंगे तब तक कहां से हो पाएगा बेहरबर दसवी भारवी के हर विशे के लिए भारतिय भावन का नया उपहार दो वालियों में परिक्षा के नए पैटार ने अब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव के साथ लाइफ सिटीज में आपका स्वागत है और मैं हूँ हमजा अभी हम गानी मैदान कारगिल चौक के पास खड़े हैं और आज 10 दिसंबर है और आज अंतराश्टिय मानो अधिकार दिवस भी है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि P.U.C.L. जो एक मानो अधिकार संस्ता है वो सरकार के नीतियों के खिलाफ, NRC के खिलाफ और नागरिक्ता संशोदनविल के खिलाफ यहाँ पर नुकर सभा और एक धरत तरह का धन्ना परदशन कर रही है आई हम लोगों से जानते हैं कि उनका क्या है, किस चीज़ को लेकर आप धन्ना परदशन कर रही है जैसा कि आप जानने कि आज अंतरराज से मानवा धिकार दिवस है और जैसा कि अभी फिलहाल में अभी C.A.B. को कल ही पारिज किया है लोकसभा में तो इन तमाम चीज़ों को देख करके हम लोगों ने आज नुकर सभा का आयोजन किया है जिसमें तमाम तपके के लोग यहां पर मौझूद है जै तो नर्सी और कल जो नागरिक्ता संशोदन बिलपास हुआ उसको लेकर आप धन्ना दे रहे है दोनों को लेकर धन्ना दे रहे हैं और इहां पर आप देख सकते पोस्टर में लिखा है एन आरसी रद करो एन और से बिलपास लो नागरिक्ता शंशोदन बिलपास हुआ उसको लेकर भी हंगामा हो रहा है यहां पे लोग अपनी वाक रख रे हैं अपनी भाशन में देख सकते हैं सब इसे तो आईए हम चलते हैं और लोग उसे बाते करते हैं तो आप लोग किस चीज़ को लेकर विरोध करें सरकार की नीतियों को सरकार का या किसी एक का देखिए अभी आज अंतराष्टी ये मानवा दिवस है और मानवा अधिकार पे जितने भी हमले हो रहे हैं और जिस तरह से एनरसी लाया जा रहा है भरती नागरिक्ता संसोधन बिल लाया जा रहा है नागरिक टेशन सोदर्मिल से क्या तकलीफ है? अब उनसे पर्मानित करिए कि आप जहां पहले थे धर्म के नाम पे आपको उत्पिडित किया जाता था तभी आप नागरिक कहलाएंगे देश के नहीं तो नागरिक नहीं खालाएंगे और सबसे खतरनाक बात एए है कि अगर ओगैर हिंदू हैं मुस्लिम हैं तो उनको जाकर के जेलों में डाल दिया जाएगा उनको कोई सुनवाई नहीं होगा जबकि बाकी धर्मों के लिए हैं उनके लिए अलग से कंसंट्रेशन कैम्प बनाया जाएगा उसमें डाला जाएगा तो भूर रूप से सावित कर रहा है कि भारत में कानून का राज खतम हो गया और कि इन लोग हर चीज के लिए नरेन मोदी को ही इन लोग ब्लेम करते क्या नरेन मोदी ग्रास हूट पे कितना काम कर पाएंगे वह अपर लेबल के मिनिस्टर है ग्रास हूट पे जब तक हम लोग नहीं सुतरेंगे हम लोग है मिनिस्टर नहीं सुतरेंगे तब तक कहां से हो पाएगा तो जैसा कि आपने देखा सभी ने क्या क्या कहा आज अंतराश्टिय मानौ अधिकार दिवस है इसको लेकर पी यू सी एल जो मानौ अधिकार संस्टा है नुगर नाटक सभा भी रखी थी और साथ में हमने सभी लोगों से बात की कि उनका क्या कहना था तो सबकी बाते आपने सुनी और सबसे इंट्रेस्टिंग बात ये थी कि ये लोग तो एनारसी का नागरिकता शेंशोदन बिल का विरोध कर देखा और पी एम मोदी के पैन कह सकते हैं उनके शुपचिन तक हैं वो लोग आए और उन्होंने वहाँ पर ती हलकी नोग जोग हुए और जब मैंने उन्हें बोला बीच में डिस्टब ना करें तो वो थोड़े शान्त हुए है आपने ये सब सभी मंजर देखा और वे चोटी बोड़ी खबरों के लिए आप जूड़े रहे लाइव स्यूटिस के साथ और जिन्होंने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं